निर्मल जिले के आमोर में बीजेपी नेताओं और मुदिराज समुदाय के प्रतिनिधियों ने इटाला राजेंद्र का जोरदार स्वागत किया। इटाला ने कहा कि केसीआर चुनाव के लिए कई घोषणाएं कर रहे हैं।
इटेला राजेंद्र ने आलोचना की कि केसीआर ने केवल बीसी बंधु, अल्पसंख्यक बंधु, आदिवासी बंधु और दलित बंधु चुनावों की घोषणा की, लेकिन उन्होंने कहा है कि कोई किसी को पैसा नहीं दे रहा है। इन सभी की घोषणा चुनाव के मद्देनजर की जा रही है। उन्होंने कहा है कि केसीआर के शब्द उनके कार्यों से मेल नहीं खाते। लोग केसीआर की कपटपूर्ण बातों पर विश्वास करने को तैयार नहीं है।
बंडलागुड़ा कलसा बालापुर के चेयरमैन सिंगी रेड्डी पेंटा रेड्डी ने कहा है कि Telangana सरकार किसानों के साथ खड़ी है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री केसीआर, कृषि मंत्री निरंजन रेड्डी, स्थानीय विधायक और राज्य शिक्षा मंत्री सबिता इंदिरा रेड्डी ने विशेष धन्यवाद व्यक्त किया।
महेश्वरम निर्वाचन क्षेत्र के बंडलागुड़ा कालसा सोसाइटी बालापुर Telangana राज्य सरकार ने 15 लोगों को पहली किस्त में दो लाख चौंसठ हजार छः सौ अट्ठानवे रुपये, दूसरी किस्त में तिरालीस लोगों को पंद्रह लाख उन्यासी हजार सात सौ छसठ रुपये और पचास लोगों को चौंतीस लाख तिरानवे हजार चार सौ तिहत्तर रुपये माफ़ कर दिया है। इस कार्यक्रम में बंडलागुड़ा कलसा बालापुर के निदेशक एनु श्रीनिवास रेड्डी, सीईओ एर्रा जया हिंद कुमार, कर्मचारी और अन्य लोगों ने भाग लिया।
सीएम केसीआर चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। बताया गया है कि जिले के हिसाब से विजेता घोड़ों का आकलन पहले ही किया जा चुका है, जबकि पहली सूची भी तैयार हो चुकी है। लेकिन यह बात फैलाई जा रही है कि अगले सोमवार को उम्मीदवारों की घोषणा कर दी जाएगी।
सभी पार्टियां भविष्यवाणी कर रही है कि Telangana विधानसभा चुनाव अक्टूबर के आखिरी हफ्ते या नवंबर के पहले हफ्ते में होने की संभावना है। उनका मानना है कि सितंबर में चुनाव कार्यक्रम आ जाएगा। इस पृष्ठभूमि में यह ज्ञात है कि बीआरएस प्रमुख और सीएम केसीआर के उम्मीदवारों पर पहले ही आकलन किया जा चुका है। खबर है कि सूची भी तैयार कर ली गई है। क्योंकि इस महीने की 21 तारीख को श्रावण सोमवार एक शुभ दिन है, इसलिए ऐसी अफवाह है कि केसीआर उसी दिन पहली सूची जारी करने के लिए तैयार हैं। केसीआर को उस दिन 80 से 90 उम्मीदवारों के साथ पहली सूची जारी करने की उम्मीद है। 2018 चुनाव के लिए जहां श्रावण ने सोमवार को पहली लिस्ट जारी की, वहीं खबर है कि रूसा बॉस इस बार भी वही भावना अपनाना चाहते हैं।
मंत्री केटीआर ने कहा है कि बड़े क्षेत्र में तैयार डबल बेडरूम वाले मकान अगले सप्ताह से लाभार्थियों को उपलब्ध कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि पहले चरण में पिचहत्तर हजार से ज़्यादा डबल बेडरूम बांटे जाएंगे। उन्होंने मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव, सबिता इंदिरा रेड्डी, महमूद अली और उपसभापति पद्मराव गौड़ को से भी मुलाकात।
सरकारी सूत्रों ने बताया कि इस बैठक में डबल बेडरूम घरों के वितरण पर चर्चा हुई।
जिसमें जीएचएमसी के अधिकारी भी शामिल हुए। उन्होंने कहा है कि जिन लाभुकों ने पहले ही आवेदन कर दिया है, उनकी सत्यापन प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है। मंत्री ने अधिकारियों को इस प्रक्रिया में तेजी लाने का दिया निर्देश। मंत्री केटीआर ने कहा कि राज्य सरकार जीएचएमसी में एक लाख डबल बेडरूम घर बनाने और उन्हें गरीबों में वितरित करने के लक्ष्य के साथ काम कर रही है। यह बताया गया है कि पहले ही पूरे हो चुके सत्तर हजार घरों के अलावा अंतिम चरण में पाँच हजार अन्य घरों का निर्माण पूरा कर लिया जाएगा और अगले सप्ताह से लाभार्थियों को सौंप दिया जाएगा। मंत्री ने कहा कि ग्रेटर में लाभार्थियों को 4,500 से अधिक घर पहले ही उपलब्ध कराए जा चुके हैं। केटीआर ने बताया कि लाभार्थियों की पहचान और चयन में राजनीतिक नेताओं का हस्तक्षेप के बिना सभी सावधानियां बरती गईं। बताया जाता है कि अधिकारियों ने मैदानी स्तर पर जांच कर पात्रों की पहचान कर ली है। वहीं खबर है कि इस बैठक में गृह लक्ष्मी योजना के लाभार्थियों के चयन पर भी चर्चा हुई।
विधायक गुडेम महिपाल रेड्डी ने संगारेड्डी जिले के पटनचेरू निर्वाचन क्षेत्र के गुम्माड़ी डाला मंडल के अंतर्गत अन्नाराम, अनंतराम, डोमागुडू और गुम्मडाला का दौरा किया। स्थानीय जनप्रतिनिधियों के साथ मिलकर बनाने वाले पांच सरकारी प्राथमिक चिकित्सा स्वास्थ्य उपकेंद्र भवनों के निर्माण कार्य का शिलान्यास किया गया।
महिपाल रेड्डी ने कहा है कि अलग Telangana के गठन के बाद चिकित्सा क्षेत्र में क्रांति बदलाव हुए हैं। उन्होंने कहा है कि प्रत्येक मंडल केंद्र में पीएचसी के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी बड़े पैमाने पर स्वास्थ्य उपकेंद्र स्थापित किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि सरकार ने ये व्यवस्था इसलिए की है कि गरीब लोगों बीमार पड़ने पर निजी अस्पतालों का सहारा न लें और लाखों रुपए न गंवाएं। उन्होंने कहा है कि प्रत्येक उपकेंद्र में जनता के लिए एक डॉक्टर और एक मेडिकल स्टाफ उपलब्ध रहेगा। उन्होंने कहा है कि पटनचेरू सरकारी क्षेत्र अस्पताल में टी डायग्नोस्टिक सेंटर स्थापित किया गया और 55 प्रकार के परीक्षण मुफ्त में किए जाएंगे।
बीआरएसवी आदिवासी छात्र टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी की उस टिप्पणी से नाराज हैं जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर वे सत्ता में आए तो एसटी वर्गीकरण करेंगे। ओयू आर्ट्स कॉलेज में बीआरएसवी आदिवासी छात्रों के नेतृत्व में रैली निकाली गई। इसके बाद रेवंत रेड्डी के पुतले का अंतिम संस्कार किया गया।
बीआरएसवी नेता श्रीनू नाइक रेवंत रेड्डी द्वारा की गई टिप्पणियों को वापस लेना चाहते हैं, अन्यथा आदिवासी टोली बनाकर नहीं घूमने की चेतावनी दी। गांधी भवन का घेराव किया जाएगा।
Telangana में वाइन शॉप टेंडर प्रक्रिया पीक के महीनों में भी व्यस्त रही। इस बार शराब की दुकानें पाने की उम्मीद कर रहे व्यापारियों के बड़ी संख्या में आवेदन आ रहे हैं। उत्पाद शुल्क विभाग के आंकड़े बताते हैं कि इस महीने की 14 तारीख को रिकॉर्ड संख्या में आवेदन प्राप्त हुए थे। ऐसा प्रतीत होता है कि उस दिन में राज्य भर के सभी जिलों में 14,000 से अधिक आवेदन प्राप्त हुए थे।
इसके अलावा 15 तारीख को छुट्टी होने के कारण 16 तारीख बुधवार को 8,500 से अधिक आवेदन प्राप्त हुए।
14 और 16 तारीख को कुल तेईस हजार आवेदन प्राप्त हुए हैं और इस महीने की 4 से 16 तारीख तक तिरालीस हजार पाँच सौ से अधिक आवेदन प्राप्त हुए हैं, जहां पिछले दो वर्षों में 10 दिनों में उनसत्तर हजार से अधिक आवेदन प्राप्त होते थे, वहीं इस बार पहले 10 दिनों में केवल तिरालीस हजार पाँच सौ आवेदन प्राप्त हुए हैं। हालांकि इस बार समय सीमा दो दिन बढ़ा दी गई है। आबकारी विभाग को उम्मीद है कि पिछले दो दिनों में बड़ी संख्या में आवेदन आएंगे, क्योंकि श्रावण का व्यस्त समय खत्म हो चुका है और श्रावण का महीना आ रहा है। ऐसा लगता है कि हजारों लोग पहले ही डीडी निकाल चुके हैं और श्रावण माह का इंतजार कर रहे हैं। इस संबंध में आबकारी अधिकारी कह रहे हैं कि उन्हें आखिरी दो दिन गुरुवार और शुक्रवार में बड़ी संख्या में आवेदन आने की उम्मीद है। इस बीच सरकार ने शराब की दुकानों के आवेदन से अब तक 870 करोड़ रुपए का राजस्व जुटा लिया है। उत्पाद विभाग का अनुमान है कि आखिरी दो दिनों में 500 करोड़ रुपए और जुटेंगे।
बाइक और कारों जैसी ही आवाज़, हॉर्न और ब्रेक की आवाज़, पूरा इलाका धूल और गंदगी से भरा हुआ। स्थानीय लोग यह देखकर हैरान हो गए कि यह क्या हो रहा है। वहीं बाइक और कार भी शामिल थी। उन्होंने रेसिंग और स्टंट से डर पैदा किया। यह घटना विकाराबाद में घटी। इस पर पुलिस ने कार्रवाई की है।
विकाराबाद मंगलवार को अनंतगिरी हिल्स में उपद्रव हुआ। रॉयल एनफील्ड नामक क्लब के तत्वाधान में युवाओं का उत्साह चरम पर था। सत्तर बाइक और 20 कारों के साथ रेसिंग और स्टंट का आयोजन किया गया। स्थानीय लोगों का कहना है कि कई जगहों पर कुछ युवाओं को लाकर अनंतगिरी पहाड़ियों में इन दौरों का आयोजन किया गया था। कहा जाता है कि पहले भी कई बार कार रेसिंग और बाइक स्टंट का आयोजन किया गया है। पुलिस मामला दर्ज कर जांच कर रही है। मुख्य आरोपी गड्डम श्रीनिवास राव की गिरफ्तारी के प्रयास किए जा रहे हैं। गाड़ी नंबरों के जरिए मालिकों की जांच की जा रही है, लेकिन आरोपी सुधाकर राव का राजनीतिक दबदबा लगता है। इससे यह संशय है कि पुलिस उसके खिलाफ कार्रवाई करेगी या नहीं। लेकिन स्थानीय लोगों कार रेसिंग और बाइक स्टंट को लेकर नाराज है। कहा है कि आरोपी कोई भी हो, कार्रवाई होनी चाहिए। कहा जाता है कि ऐसी चीजों से दुर्घटना होने की आशंका रहती है और यह सुनिश्चित करना पुलिस की जिम्मेदारी है कि ऐसा दोबारा न हो।
पहली पत्नी की गवाही के तौर पर एक युवक ने दूसरी शादी कर ली। दूसरी पत्नी की शिकायत पर बंजारा हिल्स पुलिस ने पति की पहली पत्नी के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया। आरोपी युवती की शिकायत है कि के आधार पर पुलिस ने आरोपी और एक अन्य युवती के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच के आदेश दिए।
श्रीकाकुलम जिले के Karjada Gandhi Banjara Hills road number 10 में रहते हैं। गांधी जो शादी के बाद कुछ वर्षों तक ठीक थे, अक्सर पीड़िता को पीटते थे।
देर से घर आते थे और कभी-कभी शूटिंग के कारण रात को भी नहीं आते थे। शक हुई पीड़िता ने जब बात की तो पता चला कि गांधी ने उससे शादी करने से दो हफ्ते पहले ही एक दूसरी महिला से शादी की और मामले से बचने के लिए गांधी और उस युवती ने यह शादी का नाटक खेला और धोखा दिया। यह जानने के बाद कि दोनों बंजारा हिल्स रोड नंबर 12 पर एक कमरा किराए पर ले रहे हैं, पीड़िता 15 अगस्त की रात को वहां गई। उसने निर्णय लिया कि उसे दूसरी युवती के साथ रहना पसंद है और उस युवती के साथ नहीं रहना चाहती। पीड़िता द्वारा पुलिस में शिकायत दर्ज कराने के बाद आरोपी के गांधी और एक अन्य युवती के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया और जांच की गई। आरोपियों को गिरफ्तार कर रिमांड में ले लिया गया।
कॉलोनियों में बदमाशों की दरिंदगी बढ़ती जा रही है। राहगीरों को परेशान किया जाता है। कोई रोके तो उस पर हमला करते हैं। गुंडों की बदतमीजी को देख पैदल जा रही एक महिला खड़ी हो गई। घटना कंचनबाग थाने की है।
पुराने शहर में गुंडे बढ़ रहे हैं। कंचनबाग में एक महिला से छेड़छाड़ की घटना सामने आई है। अक्सर मंचलों द्वारा लड़कियों के साथ बदतमीजी करने की घटनाएं सामने आती रहती हैं। शिकायतें आ रही है कि कुछ गुंडे अकेले जाने वाली युवतियों को परेशान कर रहे हैं। वहीं पुलिस हुड़दंगियों को रोकने में क्यों नाकाम हो रही है, इससे स्थानीय लोगों में गुस्सा है।
मौसम विभाग ने कहा है कि सौर विकिरण अधिक होने के कारण राज्य में दिन का तापमान अधिक है। विशेषज्ञों का दावा है कि बच्चों और विटामिन डी की कमी वाले लोगों को सूर्य की किरणों की थोड़ी अधिकता के कारण असुविधा का अनुभव हो सकता है। आमतौर पर इस तरह का मौसम गर्मियों में ही होता है। अगस्त में तो ऐसा मौसम लगभग नहीं ही होता है।
मौसम विभाग के अधिकारियों ने कहा है कि इस साल अगस्त में बारिश की कमी के कारण यूवी किरणों का प्रभाव अधिक है। इस समय आमतौर पर बादल बनते हैं और सूर्य की किरणों को रोकते हैं, लेकिन मौसम में बदलाव के कारण बादल कम बन रहे हैं और सूर्य की किरणें सीधे पृथ्वी पर पड़ रही हैं, इसलिए सूर्य की तीव्रता अधिक है। जो तापमान 32 से 36 डिग्री के बीच दर्ज किया जाना चाहिए था, वह अब 40 डिग्री तक पहुंच गया है। औसत तापमान में 3 से 4 डिग्री की बढ़ोतरी हुई है। मौसम विभाग का अनुमान है कि शुक्रवार से प्रदेश में भारी बारिश की संभावना है। बंगाल की खाड़ी की ऊंचाई समुद्र तल से 4.5 से 7.6 मिमी के बीच है। मौसम विभाग ने खुलासा किया है कि वर्तमान सतह परिसंचरण ट्रफ 18 तारीख तक उत्तरी बंगाल की खाड़ी के ऊपर निम्न दबाव में बदलने की संभावना है। इस प्रभाव से 18 और 19 तारीख को मध्यम से मध्यम गरज और चमक के साथ कुछ स्थानों पर मध्यम बारिश होने की संभावना है। hyderabad के मौसम विज्ञान केंद्र ने जानकारी दी है कि 20 तारीख को कुमराम भीम, आसिफाबाद, मंचरियाला, पेद्दापल्ली, जयशंकर भूपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, महबूबनगर, वरंगल और हनमकोंडा जिले में भारी बारिश होने की संभावना है।
मालूम हो कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी सांसद सदस्यता पर लगी रोक हटाने के बाद दोबारा लोकसभा में आ गए हैं। सदस्यता के नवीनीकरण के एक सप्ताह के भीतर उन्हें रक्षा पर संसदीय स्थायी समिति के लिए नामांकित किया गया।
लोकसभा सचिवालय ने राहुल गांधी को संसदीय अस्थायी समिति के लिए नामित करते हुए एक बुलेटिन जारी किया है। सांसद पद से इस्तीफा देने से पहले भी वह इसी समिति में थे। सूरत की एक अदालत ने मोदी के परिवार के नाम पर अनुचित टिप्पणी करने के लिए राहुल को दो साल जेल की सजा सुनाई है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने 4 अगस्त को सजा पर रोक लगा दी। इसके साथ ही 7 अगस्त को उनकी सांसद सदस्यता फिर से बहाल हो गई।
गिरफ्तारी के डर से छुपे हुए कन्नड़ अभिनेता और निर्देशक उपेंद्र ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। उन्होंने अदालत से अनुरोध किया है कि उनके खिलाफ दर्ज एफआईआर को रद्द कर दिया जाए और उन्हें गिरफ्तारी से बचाया जाए।
प्रजाकिया नाम की राजनीतिक पार्टी की स्थापना करने वाले उपेंद्र ने हाल ही में छह साल पूरे होने के मौके पर फेसबुक लाइव पर अपने प्रशंसकों से बात की। उन्होंने कहा है कि भविष्य में अच्छाई और बुराई होती रहेगी और सभी को अच्छाई पर जोर देकर बुराई को खत्म करने का प्रयास करना चाहिए। इस मौके पर एक कन्नड़ कहावत का जिक्र किया गया। इससे विवाद खड़ा हो गया। दलित समुदाय के नेताओं ने उनके खिलाफ मामले दर्ज कराए हैं। गिरफ्तारी के डर से वह छिप गया। पुलिस ने चेन्नम्माकेरे अचुकट्टू पुलिस स्टेशन में दर्ज मामले की जांच में शामिल होने के लिए नोटिस भेजा है।
हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में लगातार हो रही बारिश लोगों की जान ले रही है। कई इलाकों में ढहे मकानों के खंडहरों से अभी भी शव निकल रहे हैं। बारिश के कारण दो राज्यों में अब तक इक्यासी लोगों की मौत हो चुकी है। इनमें से इकहत्तर लोगों की मौत अकेले हिमाचल में हुई है, अन्य तेरह लोग लापता हैं।
मौसम विभाग ने घोषणा की है कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में कुछ और दिनों तक भारी बारिश होगी। शिमला समेत कई जिलों में भारी बारिश के कारण भूस्खलन हुआ है। हिमाचल प्रदेश में 24 जून से अब तक बारिश के कारण 214 लोगों की मौत हो चुकी है। 38 लोग अभी भी लापता हैं। सिमर हिल में और कृष्णा नगर इलाके में बचाव अभियान जारी है। कई जिलों में सैकड़ों लोगों को बचाया गया। जुलाई में राज्य में बारिश ने 50 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया।
ऐसी स्थिति उत्तराखंड में भी है। लक्ष्मण झूला के एक रिसोर्ट में भूस्खलन से चार लोगों की मौत हो गई। अभी तक दंपति और उनके बेटे को मलबे से निकाला गया। इनके साथ ही मरने वालों की संख्या बढ़कर 10 हो गई है। पंजाब में अचानक बाढ़, पोंग और भाखड़ा बांध भर जाने के कारण पानी नीचे की ओर छोड़ा जा रहा है। परिणाम स्वरूप होशियारपुर, गुरदासपुर और रूपनगर जिलों में कई इलाकों जलमग्न हो गए।
इस पर विश्वास करना मुश्किल है। ऐसे घटित होते देखना दुर्लभ है, सिवाय यह सोचने के कि ऐसा घटित भी हो सकता है। लेकिन अगर आप वीडियो देखेंगे तो आपको यकीन हो जाएगा कि ये सच है। सबसे ताकतवर चीता को बंदरों के एक समूह ने पकड़ लिया और वह किसी तरह से उनके चुंगल से छूटकर अपनी जान बचा के बचाने के लिए तेज गति से जंगल में भाग गया। हालांकि बंदरों ने हार नहीं मानी और इसका पालन किया। इससे जुड़े वीडियो अब सोशल मीडिया पर धमाल मचा रहा है। पुलिस ने एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार किया है जिसने विमान में साथी यात्रियों को यह कहकर आतंकित किया कि उसके पास बम है। आरोपी की पहचान पाकिस्तान के एक अभिनेता के रूप में हुई है। 45 साल के मोहम्मद आरिफ ने ऑस्ट्रेलिया के सिडनी एयरपोर्ट से कुआलालंपुर के लिए फ्लाइट ली। उड़ान भरने के कुछ देर बाद ही उसने चिल्लाकर कहा कि वह विमान को उड़ा देगा। यात्री घबरा गए।
तुरंत स्टाफ ने उसका सामान चेक किया, लेकिन कोई विस्फोटक नहीं मिला। इसके बाद विमान को वापस मोड़ा गया और उसे उतार दिया गया। पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया। यात्रियों को दूसरी फ्लाइट से उनके गंतव्य तक भेजने की व्यवस्था की गई।
आर एक्स सौ जैसी रोमांटिक लव स्टोरी से युवाओं को प्रभावित करने वाले अजय भूपति ने महासमुद्रम जैसी इमोशन से भरपूर एक्शन फिल्म दी। इस बार उन्होंने हॉरर थ्रिलर का जॉनर चुना है, जो उन दोनों कहानियों से मेल नहीं खाता है। तो उस शैली में वह जो फिल्म बना रहे हैं वह मंगलवारम है। इस फिल्म से गण गण मोगलिया नामक एक गीतात्मक वीडियो गीत जारी किया गया था, जिसमें पायल ने मुख्य भूमिका निभाई थी। टाइम्स now के सर्वे में एक बार फिर साफ हो गया है कि आंध्र प्रदेश में वाईएसआरसीपी का क्लीन स्वीप होना तय है। इसमें कहा गया है कि अगर अब तक चुनाव हो जाएं तो पार्टी 24 से 25 लोकसभा सीटों पर जीत का दावा करेगी। मालूम हो कि अप्रैल में हुए सर्वे में वाईएसआरसीपी को एक तरफा जीत मिलेगी। 15 जून से 12 अगस्त के बीच किए गए नवीनतम सर्वेक्षण में भी यही पर, परिणाम दोहराए गए। अप्रैल सर्वेक्षण में कहा गया कि नवीनतम सर्वेक्षण के परिणामों के बीच केवल मामूली अंतर था।
राष्ट्रीय स्तर के नतीजों में अंतर देखने को मिला है। यह दिखाया गया है कि आंध्र प्रदेश के संबंध में वाईएसआरसीपी पहले ही की तरह 24 से 25 एमपी सीटों पर जीत हासिल करेगी। इस बीच आंध्र प्रदेश में 2019 के चुनावों में वाईएसआरसीपी ने उन पचास दशमलव आठ प्रतिशत वोटों के साथ 22 सीटें जीती। टाइम्स नाउ के सर्वे का निष्कर्ष है कि इस बार इक्यावन दशमलव तीन फीसदी वोटों के साथ सभी सीटें उनके खाते में आएंगी। साफ है कि उस पार्टी का वोट प्रतिशत पिछले चुनाव की तुलना में एक दशमलव पचास फीसदी बढ़ जाएगा।
पवन कल्याण की पूर्व पत्नी रेणु देसाई इस समय सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही है। मालूम हो कि कुछ दिन पहले उन्होंने अपने तलाक और पवन को लेकर कई टिप्पणियां की थी। रेणु देसाई का कहना है कि सोशल मीडिया पर कुछ लोग उन्हें निशाना बनाकर कमेंट कर रहे हैं।
हाल ही में उन्होंने इस विवाद पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि जब मैंने सच बताया कि कैसे मेरे पूर्व पति ने मेरे तलाक पर धोखा दिया था तो उनके प्रशंसकों ने मुझे बहुत बुरी तरह से गालियां दी। अब जब मैं एक नागरिक के रूप में उनके पक्ष में कुछ शब्द बोलता हूं तो उनके नफरत करने वाले लोग अभी भी मुझे गाली दे रहे हैं। तलाक के दौरान मैंने अपने पूर्व पति के बारे में जो कहा वह सच था। पवन के फैंस ने उन पर उस दिन से ऐसा बोलने के लिए कुछ लोगों से पैसे लेने का आरोप लगाया था। साथ ही उन्हें सोशल मीडिया के जरिए मेरा अपमान भी किया। मेरे साथ भी ऐसा ही बार-बार होता है। कुछ लोग मुझ पर मेरे पूर्व पति का फायदा पहुंचाने के लिए पैसा देने का आरोप लगा रहे हैं। इसमें कोई सच्चाई नहीं है कि मैंने अपने पूर्व पति के बारे में तब भी और अब भी सच बताया। मुझे लगता है कि यह वह कीमत है जो मुझे उसके प्यार में पड़ने और सच बोलने के लिए चुकानी होगी। यदि यही मेरी नियति है तो ऐसा ही होगा। कृपया मुझे गाली न दे। उसने पूछा। इसके चलते उनके द्वारा किया गया ये कमेंट अचानक से वायरल हो रहा है।
Telangana राज्य में आगामी चुनाव को ध्यान में रखते हुए राजनीतिक पार्टियां अभी से ही हाँ में हाँ मिलाने लगी हैं। तीसरी बार जीत हासिल करने के लिए बीआरएस, बीजेपी और कांग्रेस पार्टियां सत्तारूढ़ बीआरएस को सत्ता से हटाने के लिए पुरजोर कोशिश कर रही है। इस साल के अंत में Telangana विधानसभा चुनाव होंगे। इस चुनाव को जीतने के लिए सभी पार्टियां कड़ी मेहनत कर रही हैं।
उन्होंने कहा है कि ये लाल मिट्टी के टीले एशियाई महाद्वीप में एक दुर्लभ स्थान है जो वहां आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और श्रीलंका में पाए जाते हैं। यह लगभग बीस हजार साल के इतिहास वाला एक दुर्लभ स्थान है और इसकी सुरक्षा करना हमारी जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा है कि पर्यटन की आड़ में अवैध गतिविधियां हो रही हैं और वह इस मामले को केंद्रीय पर्यावरण विभाग के ध्यान में ले जाएंगे। उन्होंने याद दिलाया कि ये लाल मिट्टी के टीले भारत के बत्तीस विरासत स्थलों में से एक हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि आज इन एक हज़ार दो सौ एकड़ टीलों में से केवल दो सौ बानवे एकड़ जमीन बची है, जिसका कुछ क्षेत्र जाने अनजाने रक्षा विभाग को दे दिया गया और शेष क्षेत्र को भी लूटा जा रहा है। उन्होंने कहा है कि शेष दो एकड़ लाल मिट्टी के टीलों के आसपास कम से कम 30 एकड़ सुरक्षात्मक भूमि होनी चाहिए, लेकिन कम से कम 100 फीट भूमि भी नहीं होनी चाहिए। वे इसके चारों ओर एक सुरक्षात्मक बाड़ बनाना चाहते हैं।